के नमशकार है क्थक खानापकाना में आपका स्वागत है आपको मैं दिखा रही हूं आज की हमारी रैसिपी है कि घर पर ही देजी से फटा फट गर्मियों का तोफा हम बना रहे हैं कोल्ड कोफी इतनी फास्ट बनाएंगे कि आप देखते ही रहेंगे कि एक से दो मिनट के अंदर हमने कोल्ड कोफी रेडि कर लिया है उसका इंग्रेडियन है यह देखिए मेरे पास एक से देड़ चमच कोफी है और यह मेरे पास अधा लिटर दूद्ध और पाई से साथ आइस क्यूब्स और चीनि अब हम पहले जार में दूद्ध डालेंगे यह गर्मियों का तोफा आप अपने फ्रेंड के साथ बैठ करके पीए या फिर अपने रिष्टेदारों के साथ बैठ के पीए महमानों के साथ आप जैसे पीना पसंद करें बाहर गर्मी से आप आएंगे तो आप तुरंद अपने लिए आप मैंने दूद्ध उबाला नही दूद में काफी है अब हम इसके अंदर चार चमच चीनी आप चीनी अपने स्वाध अनुसार मिलाएं कम डालना चाहते हैं तो कम डाल लीजिए अगर आप ज्यादा डालना चाहते हैं तो ज्यादा डालेंगे पीजी वाले बच्चे इसको फटा फट और जटा जट बना करके जाते हुए पीजाएं या आ करके पीएं एक दम खटी के पी एक दम अपना पी अच्छे दॉद्ध की बना ले उबालने के लोड़क नहीं है आप देखेंगे कितना टेस्ट उसका आया है कोफी हमारी रेडी हो गई है आईये हमारी कोफी रेडी हो गई है अब हम इसको साव कर लेते हैं कच्छे दूद में ही पटा फट एक से दो मिनट के अंदर आप कोफी रेडी करें देखिए कोफी हमारी रेडी हो गई है अब हम इसमें आईस क्यूब मिला लेंगे बीजिए आईस क्यूब्स और आप पीने के लिए रेडी हो जाएं देखिए कोफी को इस तरह से स्प्रिंकल कर लीजिए उपर और टेस्ट बढ़ जाएगा लीजिए हमारी कोफी कोफी धर पर ही रेडी हो चुकी है और आप बहुत ही टेस्टी कोफी पीए अगर आपके बॉन्डर ब्लैंडर नहीं है यह ब्लैंडरं फैटने के लिए आपके पास नहीं है तो आप दो गिलासों को एक दूसरे के इस तरह से फैट सकते हैं, दो गिलासों को इस तरह से लें, और अचछे से पैट लें, आप ऐसे ही पीना पसंद करते हैं, तो यूं ही करते हैं बहुत टेस्टी को भी आइस्टीक कौलाइश्ट बाइं किसे और इमद्धिकab में अधिका इश्यके अड़ीक हाए सब और अब हम आइस्क्रीम एड़ कर देंगे तो इसकी पॉस्टिकता और टेस्टी सब बढ़ जाएगा लेजिए लेजिए हमारी मज़ेदार आइस्क्रीम कोफी रेडी हो चुकी है दो मिनट के अंदर ये कोफी रेडी हुई है आप पीजी जाते टाइम पीके जाएं इतनी टेस्टी कोफी आ करके पीएं अपने दोस्तों के साथ इंजोई करें दो मिनट में रेडी हुई है और कच्चे दूद से बनाई गई है उपर मैंने आइस्क्रीम एक्स्ट्रा लगाई है अगर बिना आइस्क्रीम के भी आप पीना चाहें तो बहुत टेस्टी होती है आप ये इंजोई करें अगर आपको हमारी डिश बनाई डिश पसंद आ रह बहुत आपको हमारी कि बहुत शवब हैं ये नियोग के उप हुआ है और कि अगर है तो ऑनीटार को फड़्म के तरू है आपको हमारी को जर दो मab wijवारा कि पुर भजवत टा शन्री है है अगर बहुत अहां धश पतना नह रहा है अग्